हेलो स्टूडेंट्स, मैं SANJEEV MISHRA अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सब स्वस्थ, मस्त और अपनी पढ़ाई में पूरी तरह व्यस्त होंगे। प्रिय विद्यार्थियों, आज हिंदी के पीरियड में हम लोग हिंदी वर्णमाला सीखने वाले हैं। विद्यार्थियों, आज मैं आप लोगों को हिंदी में वर्णमाला सिखाने जा रहा हूँ। वर्णमाला वर्णमाला में आपको पता होना चाहिए कि दो प्रकार होते हैं। एक होता है स्वर और एक होता है व्यंजन। आज हम स्वर और व्यंजन इन दोनों की जानकारी लेने वाले हैं। तो सबसे पहले स्वर को जानते हैं कि स्वर क्या है। स्वर में पहला स्वर है अ, दूसरा आ, तीसरा ई जिसे आप छोटी ई कहते हैं, चौथा ई। ई और ई दोनों में बड़ा फर्क है। इसमें पढ़ते समय आवाज धीमी निकलती है, इसमें जोर की निकलती है। ई जिसे आप बड़ी ई कहते हैं। उ, ऊ, ए, ऐ। तो ये छोटा ऊ, बड़ा ऊ, छोटा ए, बड़ा ए, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह और री। ये जो है ये स्वर कहे गए हैं। गिनते हैं कि इनकी संख्या कितनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तो स्वरों की संख्या कितनी है? तेरह होती है। अब ये स्वर जो है व्यंजन के साथ मिलते हैं और तो इनकी मात्रा क्या होती है? आ जो होता है इसका कोई चिन्ह नहीं होता है। आ की मात्रा कैसे लगाते हैं? अक्षर के पीछे एक खड़ी पाई लगा देंगे, वह आपका आ की मात्रा हुई।
ई की मात्रा कैसे लगाएँगे? किसी अक्षर के पीछे से इस तरह से कर देंगे तो ये छोटी ई बनता है। बड़ी ई की मात्रा अक्षर के आगे से इस तरह से ये मात्रा लगा देंगे तो बड़ी ई। ऊ की मात्रा कैसे होती है? किसी अक्षर के नीचे से ऐसा लगा देंगे तो छोटा ऊ हुआ। बड़ा ऊ किसी अक्षर व्यंजन के, अक्षर मतलब मेरा हुआ व्यंजन का से, तो किसी व्यंजन के नीचे अगर इस तरह से लगा देंगे तो बड़ा ऊ हो जाएगा। ए की मात्रा किसी अक्षर के ऊपर, व्यंजन के ऊपर यह लिख देंगे तो ए की मात्रा। ऐ किसी व्यंजन के ऊपर इस तरह से लिखेंगे तो ऐ की मात्रा हो गई। ओ की मात्रा, ओ की मात्रा किसी व्यंजन के आगे यह चिन्ह होगा तो ओ की मात्रा होगी। औ की मात्रा इस तरह से दो हो जाएंगे इसमें। अंग की मात्रा किसी व्यंजन के ऊपर एक बिंदी लगा देंगे तो अंग की मात्रा हो जाएगी। और अह की मात्रा किसी व्यंजन के बाद कोई व्यंजन हुआ उसके बाद अगर दो डॉट लगा दिए तो वह अह की मात्रा हो जाएगी। री की मात्रा कैसे लगाएंगे? किसी व्यंजन के नीचे यह लिख देंगे, आ की मात्रा आपकी री की मात्रा हो जाएगी। तो यहाँ पे आ की कोई मात्रा नहीं, आ की मात्रा, ई की मात्रा, ई की मात्रा, उ की मात्रा, ओ की मात्रा, ए की मात्रा, ऐ की मात्रा, ओ की मात्रा, औ की मात्रा, अंग की मात्रा, अह की मात्रा, री की मात्रा। इसको पढ़ते कैसे हैं आप? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अ, अह, री, इस तरह से यह पढ़ा जाता है। ये स्वर होते हैं। अब देखते हैं व्यंजन क्या है। व्यंजन, अब व्यंजनों में क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ और ड़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, इसे आप बड़ा स कहते हैं, श, ये षटकोण वाला स, स छोटा स, ह, छ, त्रंग, ज्ञ और स्र, ये जो हैं आपके व्यंजन हैं। इन व्यंजनों को आप गिन लेते हैं। क, ख, ग, घ, अंग, तो पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस। वास्तव में यहीं तक व्यंजन माने जाते हैं। ये स्वरों और अन्य व्यंजनों के मिक्स, मिक्स होने से, मिलने से बने हुए व्यंजन हैं। तो तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, ये सैंतीस हो गए आपके, थर्टी सेवन, सैंतीस। अब इसी में नुक्ता वाले व्यंजन होते हैं या नुक्ता वाले वर्ण। ऐसे दो व्यंजन हैं नुक्ता वाले व्यंजन। नुक्ता वाले व्यंजनों में यह आपका ड है, डमरू जब आप कहते हैं ड कहते हैं, लेकिन जब आप पेड़ कहते हैं पेड़, तो उसमें यहाँ डॉट लगाते हैं। सड़क, तो यह ड नहीं ड़ कहलाता है, ड़। इसी तरह से ढ से ढक्कन होता है हमारा, लेकिन जब आप यह ढ से ढक्कन कहते हैं, ढ से ढग कहते हैं, लेकिन जब आप कहते हैं पढ़ तो यह ढ़ ढ़ कहलाता है, उसके नीचे डॉट लग जाता है। यह जो बिंदी लग गई, इससे इसका उच्चारण बदल जाता है। यह कहाँ पे होता है? पेड़। पेड़ अगर ये नहीं लगा तो पेड़ कहलाएगा, पेड़ वह कोई शब्द नहीं हुआ। और उसी तरह से पढ़, अगर यह नहीं लगाए तो यह पढ़ की जगह पढ़ हो जाएगा, ढ। तो ये दोनों अंतर होते हैं। आइए अब बारह खड़ी की तरफ हम लोग चलेंगे। अब उसके पहले मात्रा कैसे लगाते हैं वह सीख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम लोग अ की मात्रा लगाना सीखेंगे। अ की मात्रा, अ की मात्रा लगे शब्द देखते हैं तो कैसे लगता है इतना बता दूं। ये जो आपके व्यंजन हैं, सभी व्यंजनों में उनके बाद में अ की मात्रा लगी है, तो हम यहाँ पे लिख ही ले रहे हैं कि सभी व्यंजनों में अ की मात्रा लगी होती है, लगी होती है। अब आप उच्चारण कीजिए, आप बोलिए, आप जैसे बोलते हैं क, तो यहाँ पे क में उच्चारण हो रहा है किसका? अ का। क का मतलब होगा, क जब आप कहते हैं तो इसमें अ आ रहा है, मतलब मूल जो ध्वनि है वह है क। इसे मूल ध्वनि कहते हैं या मूल व्यंजन भी कहते हैं, और इसमें अ स्वर छिपा हुआ है क। क जब जब भी आपको कहा जाएगा कि अ की मात्रा कहाँ लगी है, आप सीधा इन इन सैंतीसों का नाम ले लीजिए, बोलिए कि इनमें लगी है। क, ख, देखिए आ आ रहा है कि नहीं, ग आ रहा है, घ बिल्कुल सुनाई पड़ रहा है, च, छ, अंग, य, ण, न, सब में अ आ रहा है। इस तरह से जितने भी आपके व्यंजन हैं सबके बाद में वहाँ पे अ की मात्रा लगी रहती है। तो यह ध्यान रखें। जैसे किसी ने कहा कि म, तो म में आप बताइए कि भाई म में अ की मात्रा छिपी हुई है। जब हम म को बोलते हैं यानी म का उच्चारण करते हैं तो अ ध्वनि उसके बाद सुनाई पड़ती है। आइए लग बनाते हैं कुछ एक शब्द। अब इन्हीं में से लेते हैं। पहले क से, जिसमें अ की मात्रा लगी हो, कमल। इसी तरह से अगला लेते हैं जिसमें अ की मात्रा केवल लगी हो, घर। और लेते हैं चल और रमन, पढ़। इस तरह से आप देखेंगे तो इनमें अ की मात्राएँ लगी हुई हैं। तो अ की मात्रा आराम से आप लगा सकते हैं किसी में भी, कहीं पे भी। और अ की मात्रा अलग से लगानी नहीं पड़ती, उसका कोई चिन्ह नहीं होता है, बल्कि वह हर व्यंजन में छिपा होता है। अब अगला हम लोग लेते हैं और अगला है हम लोगों का, वह है आपका आ की मात्रा वाले शब्द हम लोग बनाएँगे। आइए तो शुरुआत करते हैं आ की मात्रा वाले शब्द। तो आ की मात्रा कौन सी है? एक खड़ी पाई। आ की मात्रा वाले शब्द। अब देखिए ना, इनका उच्चारण हम कैसे कैसे करते हैं, कैसे मात्रा लगाते हैं। जब ये जो अपने व्यंजन हैं यहाँ पे, जब इनको जोर से पुकारना हो, आ, खा, गा, क नहीं कहना हो, आ की मात्रा लगाएँगे तो आ, खा, गा, घा, ङा, च, छा, जा, झा, या, इस तरह से जोर से आपको बोलना पड़ेगा। तो यह आ की मात्रा वाले स्वरों की वजह से होता है। आइए देखते हैं। तो जैसे क में आपने लगाया तो वह बनेगा का।
ख में लगाया, ख में लगाया तो वह बनेगा खा, क में लगाया तो का, ख में लगाया तो खा, ग में लगाया तो बनेगा गा, घ में लगाया तो घा। इस तरह से बनेगा। और जो अंतिम वाले पांचों अक्षर हैं, क वाले में, च वाले में, ट वाले में, उनमें नहीं लगता है जनरली, कभी कभार लगता है। इसके बाद में जो है, अगर आप च वाला लेते हैं तो च में लगाएंगे तो वह क्या बोलेंगे आप? चा। छ में लगाएंगे तो वह बनेगा छा। इस तरह से होता है। तो इस तरह से आप मात्राओं को लगाते हैं। आपको मैंने कहा था आ की मात्रा किसी व्यंजन के आगे लगती है, देखिए मैंने आगे लगाया हुआ है। जैसे शब्द देख लेते हैं, शब्द कैसे, जैसे है काला। अब यहाँ पे देखेंगे तो क्या था, क था, उसमें आ की मात्रा आपने लगा दी, आ की मात्रा का चिन्ह एक खड़ी पाई रहा, तो ये बन गया आपका क्या बना, का बन गया। इसी तरह से ला था तो ला में आपने क्या किया, ल था उसमें आ की मात्रा आपने जोड़ दी और इस तरह से वह बन गया काला। इसी तरह से अगला है आपका बाबा। अब बाबा में देखेंगे तो यहाँ पे दोनों में सेम है। यहाँ पे ब में आपने आ की मात्रा लगाई तो बन गया आपका बा। इसी तरह से यहाँ पे देखेंगे तो इस बा को भी उसी तरह से ब में आ की मात्रा लगाई तो वहाँ पे वो भी बन गया बा। इस तरह से बना बाबा। जैसे अगला है आपका चाचा। देखिए ना, अब यहाँ पे आराम से आप जान रहे हैं, यहाँ पे च में आ की मात्रा लगाए, च में आ की मात्रा, इस तरह से नहीं लिखते हैं। उसे लिखते कैसे, ऐसे लिखते हैं। अगर क में आ की मात्रा लगाएं तो ऐसा नहीं लिखेंगे, बल्कि ऐसा लिखेंगे। जैसे माया। अब आप देखिए माया में कौन कौन सा है, तो एक तो म है, उसमें आ की मात्रा हमने लगाया वो माँ बन गया, और दूसरा या है, तो य में आ की मात्रा लगाया और वो या बन गया। अब माँ को और या को जोड़ दिया तो माया बन गया। तो व्यंजनों में जब स्वर जुड़ते हैं तो उनसे सार्थक शब्दों का निर्माण होता है। जैसे माया, यह एक शब्द बन गया, ये व्यंजन है और ये स्वर हो गए। इस तरह से इनकी सहायता से हम स्वर और व्यंजनों का निर्माण करते हैं। अब चलिए अ और आ का मिश्र कुछ शब्द देखते हैं। जैसे है, लोग कहते हैं ना कि यार तूने कमाल कर दिया। अब कमाल शब्द है, अब यहाँ पे देखेंगे तो आपका क है, माँ है और ल है। तो क में कोई कहेगा कि अरे यार इसमें कोई स्वर है, हम बोलेंगे हाँ क है और अ है, अ का कोई चिन्ह नहीं है। माँ, माँ में हम कहेंगे म है व्यंजन, यह आपका व्यंजन है, यहाँ पे स्वर है, लिख लेते हैं व्यंजन और ये स्वर है। तो यहाँ पे आ की मात्रा लग गई हमारी, आ की मात्रा हमारी एक खड़ी पाई अक्षर के बाद, यहाँ पे ल है, ल में अ की मात्रा लगी हुई। तो इस तरह से कमाल, तो उसमें क है व्यंजन, उसमें अ का स्वर लगा है। माँ, माँ में म व्यंजन है, आ का आ की मात्रा लगी है, और ल है, ल में ल व्यंजन है और अ की मात्रा लगी हुई है। आप कहते हैं ना धमाल, उसने धमाल कर दिया, तो धमाल में क्या होगा? तो यहाँ पे ध, मा और ल, ठीक वैसे ही माँ और ल तो यहाँ से ले लिया आपने, ध यहाँ पे आ गया, ध धन अ, अ आपका स्वर है, ये व्यंजन है। माँ को आप जानते ही हैं, माँ आपका व्यंजन है और यहाँ आ की मात्रा लगी है, यह आपका स्वर है। ल यह व्यंजन है और यहाँ पे अ स्वर है। जैसे है आया गया, आया, आया में आ और या, तो यहाँ पे देखेंगे तो आ ये पूरा स्वर है, इसमें कोई व्यंजन नहीं लगा हुआ है आ में, यह केवल स्वर है। और या में देखेंगे तो या में यह व्यंजन है और आ की मात्रा इसमें लगी हुई है। स्वरों में स्वर नहीं जुड़ते हैं, व्यंजनों में जुड़ा करते हैं। अब जैसे है गायब, गायब, तो यहाँ पे ग, गा, यहाँ पे य और यहाँ पे ब। तो यहाँ पे व्यंजन क्या है? ग। इसमें मात्रा किसकी जुड़ी? आ की मात्रा मात्रा जुड़ी और वो क्या बन गया? गा। यहाँ पे आ की मात्रा, और यह है य, यह में अ की मात्रा जुड़ी है जो कि अलग से नहीं लगती है मात्रा। यह है ब, इसमें भी अ की मात्रा जुड़ी हुई है। इस तरह से आज हम लोगों ने क्या जाना? आज हम लोगों ने जाना कि स्वर कौन से हैं, व्यंजन कौन से हैं, उनकी मात्राएं कैसी हैं स्वरों की, और आ और आ की मात्रा वाले शब्द हमने जाने, कैसे मात्रा लगती वह हमने सीख लिया।
स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में ही कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।